Hello students, चलिए आज डिस्कस करते हैं MCQs, Class 11, Subject English, Main Reader Book, Hornbill Hornbill से आप डिस्कस करेंगे, Poetry Section और Poetry Section में एक बहुत ही ब्यूटिफुल पोएम है, The Labanam Top, जिसके पोएम है Ted Hughes P.E.D. Ted, H.U.G.H.E.S. Ted Hughes इस पोएम में सबसे पहले आप दो बातें learn कर लें फर्स्ट हो गया The Labanam Top, और सेकिंड हो गया Goldfinch Goldfinch एक बर्ड है, इस पोएम में जैसा की एक लाइन आती है She Stocks It Full, तो इसको मदर के रूप में या मादा के रूप में Goldfinch बर्ड को दर्शाया गया है जो Goldfinch बर्ड होता है, Brightly Colored होता है और इसके Plumis में Yellow Feathers होते है Plumis बर्ड का वो एडिया होता है जहां पे उसके Feathers पाए जाते हैं, तो Brightly Colored होता है और इसके चेहरे के ऊपर इस तरीके से डिजाइन होता है कि जैसे ऐसा लगता है That It Wears A Bare Face Identity Mask जैसे इसने कोई अपने चेहरे के ऊपर मुखोटा पहन रखा हो ये तो Gold Fitch Bird के बारे में आपको बदला दिया है अब बात करते हैं The Labernum Top Top means उपरी शिरा, शिखर आप कहते हैं The Labernum Top को हिंदी में Amaltais का पेड कहते हैं Small Genus का पेड होता है और Poisonous होता है और इसकी जो Smell जो कहते हैं अच्छी Smell हलांकि Pleasant Smell उसको बतलाया जाता है Wood Sea Smell आप कहें या तो Wood Sea का Correlation Woodland एरिया से आप करके बतला सकते हैं नहीं तो Wood Sea का मतलब है जैसी Wood में से Smell आती है लकडी में से Smell आती है उस तरीके कि इसकी Smell होती है और ये इतना Poisonous इतना Little होता है कि अगर इसको Use किया जाए इसको अगर कोई खा ले तो वो Unconscious भी हो सकता है कोमा में भी जा सकता है और Death भी हो सकती है ये इस तरीके का आपका Labernum Tree होता है कुछ Word मीनिंग्स है थोड़ा स्टार्टिंग में हम Word मीनिंग्स को डिसकस कर लेते हैं Twitching means Give Sudden Jerking थोड़ा अचानक से जर्क करना जटका मारना Twitching means Give Sudden Jerking चिरप CH-A-R-U-P या CH-I-R-P means Short High Sounds चहकना चहकना अब चितरिंग्स चितरिंग्स means भी चहकना होता है चितरिंग्स मीन्स चैटरिंग्स साउंड C-A-T-E-R-I-N-G चैटरिंग्स साउंड Tremor slightly shaking थोड़ा हिलना Tremor T-R-E-M-O-R Tremor slight shaking थोड़ा हिलना Tremor of wings पंखों का फरफ़राना पंखों का धीरे से हिलना Subsides to empty means complete silence S-U-B-S-I-D-E-S Subsides to empty means complete silence पूर्णत है शांती पूर्णत है चुपी Launches away means to start something away आप कह सकते हैं Launches away जैसे यहां उडान भरना Launches away जैसे हम कहते हैं कि यह product launch किया गया है मतलब उस product को की शुरुवात की गई है बट यहां पर launches away का मतलब इस poem के अंदर है Launches away यहनी कि अपनी वो उडान दूर जाने के लिए अपनी उडान की वो शुरुवात करती है उडान भरती है gold pinch bird Trillings means warbling sound Warbling sound का मतलब होता है कि bird singing with changing notes When a bird is singing with changing notes अपने जो notes है उनको change करते वे कोई bird sing कर रहा है गा रहा है Startlement means moment of startlement या to startle संसनी उसके बाद में हम बात करते हैं Stock Stock means भरना या supply with fuel जैसे इंधन उपलब कराना उसके बाद में eerie Eerie means strange and frightening अगबुत और frightening डराने वाली आवाज Eerie sound Eerie Strange and frightening H-T-R-A-N-G strange and frightening F-R-I-G-H-T-E-N-I Strange and frightening Yellowing means yellow colored पीले रंग वाले Still means motionless Still means motion M-O-T-I-O-N motion साथ में less लगा देंगे L-E-W-S यहनी कि जिसमें कोई हरकत ना हो स्थिर्प Whishle chirp Whishle chirp means soft and gentle chirp यानि कि जो goldfincher बढ़ है उसकी जो चिर्प है उसका जो चह चाहना है वो soft है वो gentle है और यहाँ पर हम बात करते हैं कि देखें थ्री वर्ड्स को हम यहाँ लेते हैं एक हो गया मशीन सेकिंड हो गया इंजन और थर्ड हो गया स्टॉप मशीन जैसा कि क्योंकि स्टार्टिंग में क्या बतलायागा इस पोएम में कि जो लेबर्नम टॉप है वो still and silent है और इंडिंग में भी यह still and silent हो जाता है शांत और still हो जाता है कोई मुवमेंट नहीं होती कोई हल चल नहीं होती लेकिन बीच में जब एक ब्रांच एंड पे आके गोल्ड फिंच बर्ड बैठ जाती है और फिर वो जो ट्री की ब्रांच चीज है उनकी ठिकनेस के अंदर चली जाती है तो machine starts up ऐसा phrase आता है machine starts up ऐसा लगता है जैसे उस पेड़ के अंदर कोई machine है वो शुरू हो गई हो फिर जैसे उसमें ट्वीचिंग चिरॉप ट्रेलिंग और ट्रेमॉर आफ वेंग्स चैट ट्रेंग्स और इस तरीके की जो आवाज पैदा होती है ऐसा लगता है जैसे machine एक पेड़ के अंदर कोई machine ने काम करना शुरू कर दिया हो फिर बतलाए जाता है कि it's the engine of her family and she stocks it full कि ये उसके परिवार का engine है और वो उसको पूरा भर देती है तो यहाँ machine की जहां तक बात की जाए देखिए एक machine जब चलती है वो शौर पैदा करती है machine कब चलती है दोनों तरीके से समझेए machine कब चलती है जब उसका engine काम करता है और engine कब काम करता है जब उसमें fuel डाला जाता है इसी तरीके से हम बात करते हैं कि यहां आपको ये भी समझना होगा Ingin of her family का मतलब है कि जो goldfinch bird दूसरा aspect है दूसरे तरीके से interpret हम कर रहे हैं Ingin of her family का दूसरे तरीके से जो मतलब है वो ये है कि ये जो young ones है young birds है goldfinch bird के goldfinch bird जो मादा है मदर है उसके ये young ones है इन के लिए Ingin of her family word यूज किया गया है और she stops it full का मतलब है कि वो अपने young ones को खाना खिला देती है और खाना खिला कर फिर वो she launches जबे वो उड़ जाती है उसके बाद वो उड़ जाती है तो यहां एक word और आता है machine यहां machine का मतलब ऐसा होता है कि a well organized political group एक बहुत अच्छे तरीके से वैवस्थित राजनितिक सुमू को machine कहते हैं जो एक leader के guidance में, leader के under में, leader की leadership में काम करता है और leadership जिस आदमी की, जिस वैक्ति की होती है, वो उनको सहरा देता है, sport करता है उनको भरन portion करता है अपने उस political group का कौन करता है, leader तो यहाँ, इस poem के अंदर leader कौन है, goldfinch bird है, और जो young ones है वो engine of her family है उसके परिवार के सदश्य है, और she stocks it full जिस तरीके से leader अपने group को sport करता है, सहरा देता है पालन portion करता है उसी तरीके से ये goldfinch bird है, ये अपने young ones को खाना खिलाती है और उसके बाद में उड़ जाती है, उमीद करते हैं अब आपको ये बात सवज में आ गही होगी, वर्ट में निक्स हमने discuss कर लिए, poem को हमने समझा गिया, अब MCQs थोड़े से हैं, बड़े अच्छे से आपको आ जाएंगे, देखे करते हैं फर्स्ट है, who is the poet of the poem The Labernum Top, जो आपकी poem है, उसके poet कौन है चो आइसी हैं, A. Ted Hughes B. William Wordsworth C. Robert Frost D. John Kids, आंसर होगा Ted Hughes Then, what has been said about The Labernum Top Labernum Top, आपसे question पुछा जाता है, what is the similarity of, what is the difference between the beginning and ending of the poem, The Labernum Top इस poem के शुरुवाद और अंत में क्या समानता है, क्या अंतर है कुछ अंतर नहीं है, there is no difference, in the beginning The Labernum Top was still and silent, and in the same way The Labernum Top was still and silent in the ending शुरु में भी और अंत में भी still and silent था, choices है still and silent, be free C. बोच एंड भी, D. नं अंसर है, still and silent What has been said about The Labernum Top still and silent, what time of the day it is, ये दिन का कौन सा समय है, a Monday be morning, C. afternoon of September be none पोईम को जब हम read करते हैं, text को read करते हैं, पढ़ते हैं, तो हमें पता चलता है, के वहां लिखा हुआ था, लिखा हुआ है के few leaves yellow few leaves yellowing, कुछ पते जो पेड़के हैं, वो yellow हो रही है, few leaves yellowing, तो पेड़के जो पते yellow होते हैं वो कब होते हैं, पजड़के मौसम में autumn के मौसम में, और months में बात की जाए, तो autumn कब आया September में, और bright sunlight दिखाई गई है, इस means afternoon का time है, तो हमारा देखे, च्वाइस होगा, afternoon of September, यह हमारा correct answer होगा, what time of the day it is, afternoon of September, learn कर लेंगे, then what shows that it is the autumn season, किस बात से आपको पता चला कि यह autumn season है, पजड़का मौसम है, ए ग्रीन लीव, येलो लीव, ए रेड लीव, येलो लीव, येलो लीव, आपका अनसर होगा, येलो लीव, फीले पतों से पता चला, that it is an autumn season, what sound does the goldfinch make, goldfinch bird कैसी आवाज पैदा करती है, a twitching chirrup, b bend, c both end, b none, सिधी सी बात है, twitching chirrup, ये जो words है, इस poem में लर्ण कर लें, twitching chirrup, tremor of wings, tailings, chattrings, chitterings, chirrup, where does the goldfinch land, goldfinch bird, वो कहां आकर land करती है, कहां आकर उतरती है, a green leaves, b yellow leaves, c end of a branch, b none, आपको बतला है था, end of a branch, एक शाखा के अंत पर आकर, goldfinch bird उतरती है, what makes the tree tremble and thrill, पेड किस वज़े से कापने लग जाता है, और रो मंचित हो जाता है, choices हैं, a the sadness, be the joyful moments of the goldfinch young ones, goldfinch bird के, जो बच्चे हैं, young ones हैं, उनके आनंद दायक जो पल हैं, उनकी वज़े से, the joyful moments of the goldfinch young ones, see both and be didn't, आपका अंसर है, the joyful moments of the goldfinch young ones, the joyful moments of the goldfinch young ones, ये आपका अंसर होगा, then what has the goldfinch been compared to, goldfinch bird की comparison, तुलना, sleek and abrupt, किस से की गई है, a loin, b lizard, c sparrow, be all of the book, आंसर होगा, lizard, where does goldfinch enter, goldfinch जो bird हो कहां जाकर घुश जाती है, a thickness of the branches, the yellow wood, c near the land, d all of the book, अंसर होगा, thickness of the branches, what does the goldfinch do, before flirting out, उठने से पहले, before launch जवे, वो क्या करती है, a to fly away, b to feed her young ones, c to sleep, d none, क्या करती है, to feed her young ones, अपने बच्चों को, आप खाना खिलाने के लिए, goldfinch, जो मादा है, मदर है, वो labernum top के अंदर, branches के अंदर, thickness के अंदर, गुश गई थी, उनको खाना किलाया था, to feed her young ones, then, what sounds does she make, when she flies away, जब वो उड़ती है, launch जवे, की जो moment है, पल है, उस time पे, वो कौन सा, शोर पैदा करती है, a happy sound, be delicate sad sound, she still, be all of the whole, delicate sad sound, वो पैदा करती है, how does the labernum, look after she has flown away, जब goldfinch bird, उड़ जाती है, labernum top, अब फिर से, कैसा दिखाई देता है, वही starting वोला, जो question था, वही यहाँ पर answer होगा, a happy, be silent, c still, d both, b and c, आपका answer होगा, both b and c, still and silent, तेखिए, यहाँ पर भी आपसे starting में पुछा गया था, question number two में, what has been said about the labernum top, starting की बात थी, still and silent, और ending की बात है, still and silent, both b and c, b choice में silent था, c में still था, silent and still, yeah still and silent, यह आपका answer होगा, both b and c, what is the meaning of the word machine, machine जो word है, उसका क्या मतलब है, क्या अर्थ है, एक group of goldfinch, young ones, जो goldfinch bird है, उसके young ones का group, young ones का, बच्चों का, smooth, b tree, c leaves, d none, answer होगा, machine means, group of goldfinch, young ones, students, बहुत ही easy, ncq'd हैं, बहुत ही easy, आपको choices दी गई हैं, और, उमीद करते हैं, कि यह poem, और, इसकी explanation, poem की, जिस तरीके से, हमने थोड़ा brief में, explanation भी दी है, आपको समझाया भी है, और ncq'd आपको समझ में आ गई होंगे, आपकी next poem के ncq'd के साथ, जल्द करेंगे मुलाकाद, thanks, have a nice day,